Hello everyone, welcome back to our YouTube channel. आज हम करेंगे स्टैटिक जीके के कुछ इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस जो कि saurmandal से संबंधित प्रश्न होंगे। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। क्वेश्चन नंबर वन है, पृथ्वी पर ऋतु परिवर्तन का क्या कारण है? अक्ष पर झुकी होने के कारण और सूर्य के परिक्रमण के कारण ऋतु परिवर्तन होते हैं। तो पृथ्वी पर ऋतु परिवर्तन का कारण है अक्ष पर झुकी होने के कारण। सेकंड है, प्लूटो ग्रह की मान्यता कब समाप्त की गई? 24 अगस्त 2006 को। प्लूटो ग्रह की मान्यता समाप्त की गई 24 अगस्त 2006 को। सूर्य ग्रहण कब होता है? अमावस्या को। सूर्य ग्रहण कब होता है? अमावस्या को। कौन सा खगोलीय पिंड रात की रानी कहलाता है? तो इसका आंसर होगा चंद्रमा, जो कि पृथ्वी का एकमात्र प्राकृतिक उपग्रह है। तो चंद्रमा खगोलीय पिंड को रात की रानी कहा जाता है। मंगल और बृहस्पति ग्रहों के मध्य सूर्य की परिक्रमा करने वाले पिंड को क्या कहते हैं? इसका आंसर होगा क्षुद्र ग्रह। मंगल और बृहस्पति ग्रहों के मध्य सूर्य की परिक्रमा करने वाले पिंडों को क्षुद्र ग्रह कहा जाता है। नेक्स्ट है, यूरेनस की खोज किसने की? इसका आंसर होगा विलियम हर्शेल। यूरेनस की खोज विलियम हर्शेल ने की। नेक्स्ट है, सूर्य ग्रहण का क्या कारण है? चंद्रमा के सूर्य और पृथ्वी के बीच आ जाने से सूर्य का दिखाई न पड़ना सूर्य ग्रहण कहलाता है। सूर्य ग्रहण का क्या कारण है? चंद्रमा के सूर्य और पृथ्वी के बीच आ जाने के कारण सूर्य का न दिखाई देना सूर्य ग्रहण कहलाता है। नेक्स्ट है, चंद्र ग्रहण कैसे होता है? जब पृथ्वी सूर्य और चंद्रमा के बीच आ जाती है तो पृथ्वी की छाया चंद्रमा पर पड़ती है, जिससे चंद्रमा दिखाई नहीं देता है। चंद्र ग्रहण कैसे होता है? जब पृथ्वी सूर्य और चंद्रमा के बीच आ जाती है तो पृथ्वी की छाया चंद्रमा पर पड़ती है, जिससे चंद्रमा दिखाई नहीं देता है। इसे चंद्र ग्रहण कहते हैं। नेक्स्ट है, सौंदर्य का देव किस ग्रह को कहा जाता है? शुक्र ग्रह को। सौंदर्य का देव शुक्र ग्रह को कहा जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, पृथ्वी सूर्य से सबसे अधिक दूर कब होती है? तो इसका आंसर होगा चार जुलाई को। पृथ्वी सूर्य से सबसे अधिक दूर होती है चार जुलाई को। पृथ्वी सूर्य के सबसे निकट कब होती है? तीन जनवरी। पृथ्वी सूर्य के सबसे निकट होती है तीन जनवरी को। नेक्स्ट है, पृथ्वी अपने अक्ष पर किस दिशा में घूमती है? पश्चिम से पूर्व की ओर। पृथ्वी अपने अक्ष पर पश्चिम से पूर्व की ओर दिशा में घूमती है।
नेक्स्ट क्वेश्चन है, रात व दिन होने का क्या कारण है? पृथ्वी का अपने अक्ष पर घूमना रात व दिन होने का कारण है। रात व दिन होने का क्या कारण है? पृथ्वी का अपने अक्ष पर घूमना रात व दिन होने का कारण है। नेक्स्ट है, भूकक्ष तल पर भू अक्ष का झुकाव कितना होता है? यानी पृथ्वी अपनी धुरी पर कितने अंश झुकी हुई है? तो 66.5 या 66 हाफ डिग्री झुकी हुई है पृथ्वी अपने अक्ष पर, ठीक है। नेक्स्ट है, सूर्य saurmandal का केंद्र है और पृथ्वी सूर्य के चारों ओर घूमती है, यह पता सर्वप्रथम किसने लगाया? कॉपरनिकस। तो कॉपरनिकस ने यह पता लगाया कि सूर्य saurmandal का केंद्र है और पृथ्वी सूर्य के चारों ओर घूमती है, यह सर्वप्रथम कॉपरनिकस ने पता लगाया। नेक्स्ट है, सर्वप्रथम पृथ्वी की त्रिज्या किस वैज्ञानिक ने मापी? इरेटोस्थनीस। सर्वप्रथम पृथ्वी की त्रिज्या इरेटोस्थनीस वैज्ञानिक ने मापी। नेक्स्ट क्वेश्चन है, पृथ्वी की तरह किस ग्रह पर जीवन की संभावना है? मंगल ग्रह। पृथ्वी की तरह मंगल ग्रह पर जीवन की संभावना है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, बृहस्पति ग्रह की खोज किस वैज्ञानिक ने की? गैलीलियो। बृहस्पति ग्रह की खोज गैलीलियो वैज्ञानिक ने की। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, कौन सा ग्रह हरा प्रकाश उत्सर्जित करता है? वरुण। कौन सा ग्रह हरा प्रकाश उत्सर्जित करता है? वरुण। सी ऑफ ट्रैंक्विलिटी कहाँ स्थित है? चंद्रमा पर। सी ऑफ ट्रैंक्विलिटी कहाँ स्थित है? चंद्रमा पर। तो चलिए हमने ट्वेंटी क्वेश्चंस कर लिए हैं, चलिए इसे रिकैप कर लेते हैं ताकि आपका रिवाइज हो सके। पहला क्वेश्चन था, पृथ्वी पर ऋतु परिवर्तन का क्या कारण है? अक्ष पर झुकी होने के कारण। प्लूटो ग्रह की मान्यता कब समाप्त की गई? 24 अगस्त 2006 को। सूर्य ग्रहण कब होता है? अमावस्या को। कौन सा खगोलीय पिंड रात की रानी कहा जाता है? चंद्रमा। मंगल और बृहस्पति ग्रहों के मध्य सूर्य की परिक्रमा करने वाले पिंडों को क्या कहते हैं? क्षुद्र ग्रह। यूरेनस की खोज किसने की? विलियम हर्शेल ने। सूर्य ग्रहण का क्या कारण है? चंद्रमा के सूर्य और पृथ्वी के बीच आ जाने के कारण सूर्य का दिखाई न देना। चंद्र ग्रहण कैसे होता है? जब पृथ्वी सूर्य और चंद्रमा के बीच आ जाती है तो पृथ्वी की छाया चंद्रमा पर पड़ती है, जिसे चंद्रमा दिखाई नहीं देता है। सौंदर्य का देव किस ग्रह को कहा जाता है? शुक्र ग्रह को। पृथ्वी सूर्य से सबसे अधिक दूर कब होती है? चार जुलाई को। पृथ्वी सूर्य के सबसे निकट कब होती है? तीन जनवरी को।
पृथ्वी अपने अक्ष पर किस दिशा में घूमती है? पश्चिम से पूर्व की ओर। रात व दिन होने का क्या कारण है? पृथ्वी के अपने अक्ष पर घूमना। भूकक्ष पर भू अक्ष का झुकाव कितना होता है? 66 एंड हाफ डिग्री। सूर्य saurmandal का केंद्र है और पृथ्वी सूर्य के चारों ओर घूमती है। यह सर्वप्रथम पता किसने लगाया? कॉपरनिकस। सर्वप्रथम पृथ्वी की त्रिज्या किस वैज्ञानिक ने मापी? इरेटोस्थनीज। पृथ्वी की तरह किस ग्रह पर जीवन की संभावना है? मंगल ग्रह। बृहस्पति ग्रह की खोज किस वैज्ञानिक ने की? गैलीलियो। कौन सा ग्रह हरा प्रकाश उत्सर्जित करता है? वरुण। सी ऑफ ट्रैंक्विलिटी कहाँ स्थित है? चंद्रमा पर। तो चलिए, ये आपका आज का Static GK का कुछ क्वेश्चन था। अगर आपको ये वीडियो यूज़फुल लगे तो प्लीज़ कमेंट कमेंट सेक्शन पर बताइए और like share and subscribe. Thank you.